नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Chapter number ten Satish Chandra medieval history किताब में आपका स्वागत है। चैप्टर नंबर टेन का टाइटल क्या है? Struggle for empire in North India. 1400 AD से लेके 1525 एडी की कहानी है। यहाँ पे एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर ईस्टर्न इंडिया में बंगाल की कहानी, Assam की कहानी और Orissa की कहानी, इनकी कहानियों को समझने की कोशिश करेंगे। कोशिश करूंगा कि ये ईस्टर्न इंडिया पूरा मैं इस वीडियो में कंप्लीट कर दूं और नेक्स्ट वीडियो में वेस्टर्न इंडिया से कंटिन्यू करूं। थोड़ा सा आप कह सकते हो कि देखते हैं जितना ज्यादा हो सकेगा उतना ज्यादा चीजों को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। अब बात यहाँ पे यह है कि Delhi Sultanate तेरह के समय पे लगभग काफी कमजोर हो चुकी थी और फिर आया तिमूर का अटैक दिल्ली पे 1398 और तुगलक किंग की यहां पे कमर टूट गई। अब अगर आप तुगलक की क्रोनोलॉजी की बात करेंगे तो 1321 से लेकर 1325 एडी तक गियासुद्दीन तुगलक, 1325 एडी से 1351 तक मोहम्मद बिन तुगलक, 1351 से लेकर 1388 1388 तक फिरोज शाह तुगलक। उसके बाद आपका 1388 से 1413 में आएगा घियात उद्दीन तुगलक, इसको अबू बकर शाह भी कहा जाता है, मोहम्मद शाह भी कहा जाता है। अब इसके रूल के समय पे भैया आपका अटैक होगा तिमूर का। तिमूर आप कह सकते हो कि काफी हद तक एक काफी डेंजरस राजा था, मंगोल था, इसने नॉर्दर्न इंडिया पे इन्वेड किया। राजा था आपका Nasiruddin Mohammad Shah Tughlaq of the Tughlaq dynasty, और ये बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। तिमूर आया, इसने ओवरऑल इंदस रिवर को क्रॉस किया, मान के चल लीजिए कुछ इस प्रकार से रहा होगा, ये रहा इंडिया, ओके। तिमूर आया, इंदस रिवर क्रॉस की इसने, इंदस रिवर क्रॉस करके आगे बढ़ा, तुलुम्बा नाम की जगह पे कब्जा किया, फिर इसने मुल्तान के ऊपर कब्जा किया, मुल्तान पाकिस्तान में है, वहां पे जो भी इंडियंस थे ज्यादा लड़ाई नहीं की। हाँ, आप कह सकते हो कि भटनेर नाम की जगह पे राजपूत और मुस्लिम्स ने थोड़ी बहुत लड़ाई लड़ाई की, किससे? आपका तिमूर से। लेकिन बाद में जो राजपूत किंग था दुलाचंद, दुलाचंद को लगा कि चलो भाई सरेंडर कर देते हैं, जान बच जाएगी। फिर जब तिमूर दिल्ली के ऊपर चला तो बीच में जाट पीजेंट्री ने भी इससे लड़ाई की। मतलब ओवरऑल तिमूर का दिल्ली पहुंचना आसान नहीं था, अच्छा खासा इसको अपोजन अपोनेंट मिले थे, बीच में अपोजिशन मिला था। 2000 जाटों को मारा इसने, किसने? आपका तिमूर ने। फिर तिमूर पहुंचा आपका दिल्ली में, 17 दिसंबर तेरह को तिमूर पहुंचा दिल्ली, याद रखिएगा डेट 1398। और आप कह सकते हो एक्चुअली बैटल हुआ 17 दिसंबर तेरह सौ अट्ठानवे को, दिल्ली वो पहले पहुंच गया था। और इस बैटल से पहले एक लाख लोगों को मार दिया था, बहुत सारे लोगों को बंदी बना रखा था तिमूर ने, एक लाख कैप्टिव्स को इसने मार दिया था। और दिल्ली की फोर्सेस वैसे भी इससे नहीं लड़ पाई थी। और उसके बाद जो इसने दिल्ली में तरखाट मचाई है, जब Delhi Sultanate की आर्मी ने सरेंडर कर दिया ना, तो ये जो मंगोल रूलर्स थे, ये जो मंगोल अटैकर्स थे, ये भाई खुले आम दिल्ली की सड़कों पे आग मचा रहे थे, लोगों के घरों में घुस रहे थे, लूट रहे थे, औरतों के साथ बदतमीजी कर रहे थे।
तो एक समय पे ऐसा हुआ कि दिल्ली के सिटीजन से रहा नहीं गया, उन्होंने अपराइजिंग कर दी। इन तुर्किक मंगोल्स के अगेंस्ट अपराइजिंग हो गई। भाई ब्लडी मैसेकर हुआ। जब लोगों ने अपना फ्रंट खोला ना, तिमूर और इसके जो सैनिक थे बिल्कुल क्रूर, लोगों को मारना शुरू कर दिया, काटना शुरू कर दिया, लाशों से धड़, मतलब लाशों का जो सर होता है उसको धड़ से अलग करके सर के मतलब ढेर से लग रहे थे। मतलब दिल्ली को इतना निस्तो नाबूद कर दिया तिमूर ने कि आगे आने वाले सौ साल तक दिल्ली इस पर्टिकुलर अटैक से उभर नहीं पाएगी। और इसने तुगलक डायनेस्टी की कोई इमेज छोड़ी ही नहीं। वैसे तो अगर आप देखो तो तुगलक डायनेस्टी 1413 1414 एडी तक आएगी। ओके, 1320 एडी से शुरुआत है तुगलक डायनेस्टी की, 1413 एडी तक तुगलक डायनेस्टी चलेगी। आखिरी जो रूलर था मोहम्मद शाह 1388 से लेकर 1413 एडी तक रूल कर रहा था, बट तेरह में खटिया खड़ी कर दी थी, बर्बाद कर डाला था, कुछ छोड़ा नहीं था आपका इस तिमूर ने दिल्ली के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। लेकिन जब तिमूर ने ये सारा का सारा तरखाट मचाया तो तिमूर दिल्ली के बाद वापस लौट गया, वो और साउथ इंडिया की तरफ नहीं बढ़ा, लूटा पाटा सामान लेके चला गया। अब इससे Delhi Sultanate की जो सेंट्रलाइज्ड इमेज थी वो बर्बाद हो चुकी थी। Delhi Sultanate के पास अब कुछ भी नहीं था ये दिखाने के लिए, खासकर तुगलक डायनेस्टी के पास, कि हम कहीं स्टैंड करते हैं। तो जो भी प्रोविंशियल गवर्नर्स थे जो कि Delhi Sultanate को माई बाप बोलते थे, हुजूर हुजूर करते थे, पैसा भेजते थे, उन्होंने बोला कि भैया हम हैं इंडिपेंडेंट। उन्होंने बोला कि we are independent. Deccan states ने बोला हम तुगलक डायनेस्टी से अलग हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए मोहम्मद बिन तुगलक के समय पर और कुछ हद तक फिरोज शाह तुगलक के समय में, खासकर मोहम्मद बिन तुगलक के समय पे, एमबीटी के समय पे, जो साउथ इंडिया था ना, साउथ इंडिया के बहुत सारे डेक्कनी स्टेट्स को डायरेक्ट कंट्रोल के अंदर लिया गया था Delhi Sultanate के। वो सारे के सारे डेक्कनी स्टेट्स बोलेंगे अब हम Delhi Sultanate की बात नहीं मान रहे। ईस्ट में बंगाल बोलेगा, वेस्ट में सिंध और मुल्तान बोलेगा, ये सब बोलेंगे भैया हमारा दिल्ली से कोई लेना देना नहीं है, हम अलग है। फिर आप देखोगे कि गुजरात का गवर्नर, मालवा का गवर्नर, जौनपुर जो कि ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में आता है, वहां का गवर्नर भी अपने आप को इंडिपेंडेंट बोल देगा। Okay, with the expulsion of Muslim governor from Ajmer, the various states of Rajputana asserted their independence. तो राजपूताना में बहुत सारे छोटे छोटे रजवाड़े थे, ये सारे के सारे रजवाड़े माई बाप बोलते थे Delhi Sultanate के बादशाह को, तुगलक बादशाह को। अभी तुगलक बादशाह का जो मुस्लिम गवर्नर था ये अजमेर से भाग गया जब ये अटैक वगैरह हुआ था आपका तिमूर का, तो उसके बाद राजपूना के स्टेट्स भी अपने आप को इंडिपेंडेंट बोलने लगे। तो कुल मिला के बड़ी मुश्किल से ये जो सेंट्रलाइज्ड रूल को इतना स्थापित किया था, कंसोलिडेट किया था किसने, पहले के रूलर्स ने Delhi Sultanate के, वो आप सब बर्बाद हो चुका था तेरह सौ अट्ठानवे एडी में, और बहुत सारे अलग अलग प्रोविंसेस अपने आप को इंडिपेंडेंट बोलने लगे थे। फिर देखिए क्या लिखा हुआ है, gradually a definite pattern of balance of power emerged between the states belonging to the various regions. In West, Gujarat, Malwa and Berar balanced and checked the growth of each other's power. Bengal was checked by Gajapati rulers of Orissa as well as by Jaunpur. अब समझिए, पहले एक राज है और इस राज के अंदर बहुत सारे इसके सबॉर्डिनेट्स हैं। अब ये सबॉर्डिनेट्स बहुत सारे इंडिपेंडेंट हो चुके हैं, तो एक रीजन के जो सबॉर्डिनेट्स होंगे वो आपस में एक दूसरे के साथ लड़ेंगे। जैसे गुजरात, मालवा और मेवाड़ ये आपस में एक दूसरे के साथ लड़ते रहते थे। बंगाल के रूलर्स उड़ीसा के गजपति रूलर्स के साथ और जौनपुर के रूलर्स के साथ लड़ते रहते थे। तो ये आपस में लड़के एक दूसरे को पुश बैक करते रहते थे, एक दूसरे की पावर को रिस्ट्रिक्ट कर देते थे। इनमें से कोई भी, कोई भी पावर एक बहुत बड़े रीजन को डोमिनेट नहीं कर पाई। फिर आप देखोगे कि Delhi Sultanate की गद्दी पे लोधी डायनेस्टी आएगी और लोधीस उठेंगे। Okay, the rise of the power of Lodhis in Delhi from about the middle of 15th century resulted in a long drawn of tussle between them and the rulers of Jaunpur for the mastery of Ganga Yamuna valley. तो गंगा यमुना वैली पे ऊपर कब्जा करने के लिए जौनपुर के रूलर्स और लोधी डायनेस्टी के बीच में होगी लड़ाई। हालाँकि अगर आप देखोगे तो लोधी डायनेस्टी के रूलर्स ने जौनपुर को हरा दिया at the end of fifteen century. मतलब अभी भी आप देखोगे कि डेफिनेटली तुगलक डायनेस्टी खत्म हुई, लेकिन उसके बाद भी लोधी डायनेस्टी उठ के खड़ी होने की कोशिश कर रही है। उसके बाद लोधी डायनेस्टी धीरे धीरे अपने आप को एक्सपेंड करेगी, ईस्टर्न राजस्थान और मालवा में अपना जोर स्थापित करने की कोशिश करेगी। मालवा डिसइंटीग्रेट कर रहा था इस समय पे, इसके कुछ इंटरनल फैक्टर्स थे। Okay, thereby sharpening the rivalry between Gujarat, Mewar and Lodhis. तो एक तरफ लोधी डायनेस्टी, दूसरी तरफ गुजरात और मेवाड़ अपने आप को अलग कर चुके थे। तो गुजरात मेवाड़ एक तरफ, लोधी एक तरफ, दोनों आपस में लड़ रहे थे। और इस पर्टिकुलर बैटल में जो भी जीतेगा उसको समझ में आ जाएगा कि भाई ओवरऑल जो भी यहाँ जीतने वाला वो नॉर्थ इंडिया का बाप होगा। अभी Delhi Sultanate का सुल्तान पहले भी नॉर्थ इंडिया का बाप रह चुका था, तो गुजरात और मेवाड़ के रूलर को पता था कि अगर इस Delhi Sultanate के रूलर लोधी को हरा दिया तो हम नॉर्थ इंडिया को जीत जाएँगे। लेकिन लोधी डायनेस्टी के रूलर्स को भी हरा पाना बहुत मुश्किल था। तब यहाँ पे आप देखोगे दिमाग लगेगा। मेवाड़ के जो राजा थे राणा सांगा, कहीं ना कहीं बाबर को दिल्ली बुलाने में राणा सांगा का भी एक मेजर रोल रहा है। राणा सांगा चाहते थे कि बाबर दिल्ली आए और बाबर आके लोधी को हराए, और फिर राणा सांगा को लगा कि ओवरऑल बाबर जीत जाएगा तो हमारे जो डोमिनियंस है वो सेफ हो जाएँगे। लेकिन ये ये नहीं जानता था कि एक बार जब बाबर हरा देगा लोधीस को तो उसके बाद वो फिर मेवाड़ के पीछे भी आएगा। क्योंकि ये एक्सपेंशनिस्ट पावर्स थी, और एक्सपेंशनिस्ट पावर का एक सीधा सीधा हिसाब होता है कि ज्यादा से ज्यादा इलाका अपने कब्जे में लेना है। वो एक जीतेंगे तो दूसरे की तरफ जाएँगे, दूसरा जीतेंगे तो तीसरे की तरफ जाएँगे। बहुत एम्बिशियस किस्म के लोग हुआ करते थे ये। एक चीज जीत के शांत होके चुप बैठने वाले लोगों में से नहीं थे। ठीक है भाई, अब हम यहाँ पे शुरू करते हैं eastern India, Bengal, Assam and Orissa. Bengal की यहाँ पे शुरुआत में बात की गई है। देखिए बंगाल के ऊपर दिल्ली का कंट्रोल रहा है बट लिमिटेड समय के लिए रहा है। रीजन बीइंग, अब यहाँ पे है आपका Delhi Sultanate का दिल्ली, बंगाल यहाँ कहीं है। अभी इस बंगाल के ऊपर कब्जा करने के लिए इतनी पूरी डिस्टेंस, तो बंगाल सेंट्रलाइज्ड पावर से थोड़ा दूर रहा है, तो ऑटोमेटिकली बंगाल के ऊपर कब्जा करने के लिए लंबा डिस्टेंस ट्रेवल करना है। कम्युनिकेशन उस समय पे आप कह सकते हो बड़े वीक थे। बंगाल में बहुत सारी नदियां बहती हैं, तो उन नदियों को क्रॉस करके स्ट्रेटेजिक फोर्ट्स के ऊपर अटैक कर पाना, ये सब चीजें काफी मुश्किल थी। और ये जो बंगाल की टेरेन थी वो भी टर्किश रूलर्स के लिए थोड़ी अननोन थी। इसका मतलब नहीं कि शुरुआत में बंगाल आपका Delhi Sultanate के अंदर नहीं आया है, कई बार आया, मैंने पहले आपको पढ़ाया भी है। बट अब आप देखोगे, अब मोहम्मद बिन तुगलक आपको पता है बहुत हद तक डेक्कन में इन्वॉल्व था, और मोहम्मद बिन तुगलक के समय में बहुत सारे रेबेलियन भी होने लगते थे। तो मोहम्मद बिन तुगलक जगह जगह पे जाके रेबेलियन को सप्रेस करने की कोशिश करता था। इसके चलते मोहम्मद बिन तुगलक के हाथ से बंगाल निकल गया। मोहम्मद बिन तुगलक का जो रेन था वो था 1325 से लेकर तेरह सौ इक्यावन, 1351 एडी तक। और ये जो बंगाल था ये Delhi Sultanate के कंट्रोल से अलग हो गया 1338 एडी में। फिर लगभग 1342 एडी में एक नोबल था, जिस नोबल का नाम था इलियास खान। इसने लखनौती पे कब्जा किया और सोनार गांव पे कब्जा किया, और फिर वो थ्रोन पे बैठा बंगाल की with the title Sultan Shamsuddin Ilyas Khan. इसका जो रूल था it was from Tirhut to Champaran and Gorakhpur and finally to Banaras. आप देख सकते हैं गोरखपुर इस समय पे आपका उत्तर प्रदेश में, थोड़ा बहुत ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में आता है। तो ये जो रेन था इलियास खान का, आप कह सकते हो कि ईस्टर्न उत्तर प्रदेश तक भी आ गया था। अब मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो गई तेरह सौ इक्यावन एडी में। उसके बाद गद्दी पर बैठेगा आपका फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक जब गद्दी पर बैठेगा तो फिरोज तुगलक देखेगा कि भाई हमारे पास ऐसे कौन-कौन से डोमेन्स थे जो हमारे हाथ से निकल गए हैं। तो फिरोज तुगलक को नजर आएगा कि भाई ये जो बंगाल का इलाका है ये पहले हमारा हुआ करता था, अब हमारे हाथ से निकल गया है। तो फिरोज तुगलक अब यहाँ पे प्लान बनाएगा कि भाई बंगाल के इलाके को कब्जाते हैं। तो चंपारण गोरखपुर के थ्रू मार्च करते हुए इलियास के ऊपर अटैक करने की कोशिश करेगा। एक बंगाली कैपिटल थी पंडुआ नाम की, उसके ऊपर फिरोज तुगलक कब्जा कर लेगा। इलियास शुरू शुरू में थोड़ा हारेगा। शुरू शुरू में जो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश वाली जो टेरिटरीज थी इलियास की, इलियास खान की, जो कि बंगाल का राजा था, वो चली जाएंगी फिरोज तुगलक की लड़ाई के अगेंस्ट। लेकिन क्या है, फिरोज तुगलक इस बात को जानता था कि ओपन फील्ड में, सॉरी इलियास खान, सॉरी फिरोज तुगलक ने यहाँ पे इलियास खान के ऊपर अटैक किया। इलियास खान यहाँ पे बंगाल का राजा है और बंगाल के ऊपर फिर से Delhi Sultanate का परचम फैलाना चाहता है फिरोज तुगलक। ईस्टर्न उत्तर प्रदेश की जो टेरिटरीज थी, किसकी, आपकी इलियास खान की, बंगाल की, उसको कब्जा कर लिया फिरोज तुगलक ने। पहले तो इलियास खान थोड़ा पीछे गया, एक इकदला नाम के स्ट्रॉन्ग फोर्ट में जाके शेल्टर ले ली इलियास खान ने और वहां पे इसने अपना बेस बना लिया। वहां पे दो महीने की सीज पड़ी।
दो महीने की सीज मतलब कि फिरोज तुगलक ने इकदला के फोर्ट के बाहर अपना जेड़ा लगा के बैठ गया। गाजीपुर नाम की जगह आपने सुनी है ना, गाजीपुर के कपासिया उपाजिला के पास पड़ता है आज की डेट में ये इकादला फोर्ट। इस इकादला फोर्ट में जाके इलियास खान बैठ गया। अब क्या है ना कि फोर्ट को तोड़ पाना मुश्किल होता है, तो फोर्ट को घेर के बैठ गया फिरोज तुगलक। अब फिरोज तुगलक चाहे कि इलियास खान बाहर निकले, इलियास खान बाहर ना निकले। एक समय ऐसा हुआ कि इलियास खान बाहर निकला और यहाँ पे लड़ाई हुई। ओके, जो बंगाली फोर्सेस थी अंडर इलियास खान और जो Delhi Sultanate की फोर्सेस थी अपने फिरोज तुगलक, उन दोनों के बीच में लड़ाई हुई, लेकिन यहाँ पे इलियास खान की आर्मी हार गई। तो इलियास खान फिर से वापस गया और फिर से एकादला में छुप गया। हालांकि फिरोज तुगलक ने बड़ा जबरदस्त तरीके से उसको बाहर निकाला था। फिरोज तुगलक ने धोखा दिया कि वो हार गया है, वो वापस जा रहा है, तो इलियास खान को लगा कि बाहर निकल के अटैक करके हरा सकते हैं। इलियास खान बाहर आ गया, फिरोज तुगलक हार नहीं रहा था, दोनों में लड़ाई हुई, इलियास खान की आर्मी हार गई। इलियास खान को मौका मिला, वो फिर से अपनी फोर्सेस के साथ जाके वापस इकदला फोर्ट में घुस गया। अब फिर फिरोज तुगलक को लगा कि यार इकदला में कैसे घुसेंगे, तो एंड में फिरोज तुगलक और इलियास खान दोनों ने मिलकर एक ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप साइन कर ली। क्योंकि देखिए फिरोज तुगलक परमानेंटली वहां पे नहीं बैठ सकता था बंगाल जीतने के लिए, फिरोज तुगलक को बाकी जगह भी देखनी है, वेस्टर्न इंडिया भी देखना है, थोड़ा बहुत डेक्कन का इलाका भी देखना है। तो एक बंगाल के ऊपर गेड़ा डाल के बैठ जाए फिरोज तुगलक, ये भी फिरोज तुगलक के लिए पॉसिबल नहीं था। तो फाइनली फिरोज तुगलक ने ये जो आपका इलियास खान था इसके साथ एक ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप साइन कर ली और ये बोला गया कि जो बिहार की कोसी नदी है, ये बिहार की कोसी नदी बंगाल और Delhi Sultanate के रेंज के बीच में ओवरऑल एक्ट करेगी। तो ये मान लो इंडिया है, यहाँ पे आप कह लो कि बंगाल की सॉरी बिहार की कोसी नदी बह रही है, तो बिहार की कोसी नदी के ईस्ट में चले जाओ तो बंगाली प्रोविंस इलियास खान के अंदर, और वेस्ट में पूरा का पूरा Delhi Sultanate का राज। तो ये बात फिक्स हो गई, फिरोज तुगलक की टेंशन खत्म हुई, फिरोज तुगलक को बाकी चैलेंजेस भी यहाँ पे देखने होते थे। अब एक और बात है, यहाँ पे फिरोज तुगलक ने इलियास खान के ऊपर कुछ शर्तें भी लगाई, तो उनको इतना पैसा भेजोगे, इतना गिफ्ट भेजोगे, और इलियास खान भेजता भी है। इलियास खान नहीं चाहता था कि फालतू में फिरोज तुगलक फिर से वापस आए, फिर से उसके ऊपर अटैक करे, तो इलियास खान समय समय पे फिरोज तुगलक को गिफ्ट भेजता रहता था। लेकिन अपने डोमेन में इलियास खान इंडिपेंडेंट था। इलियास खान किसी भी प्रकार से ऐसा नहीं था कि फिरोज तुगलक की बात उसको माननी है, अपना एडमिनिस्ट्रेशन वो अपने हिसाब से करता था। ओके, अब चूंकि दिल्ली के साथ रिश्ते अच्छे हो गए थे, किसके? इलियास खान के, तो अब इलियास खान को लगा कि फिरोज तुगलक को छोड़ के बाकी आसपास की जो टेरिटरीज है उनके ऊपर कब्जा किया जाए। तो उसका आई नजर किसके ऊपर? किंगडम ऑफ कामरूप के ऊपर, जो कि मॉडर्न Assam था। तो अब कामरूप को कब्जाना था इलियास खान को, इलियास खान ने कामरूप को भी कब्जा लिया। इलियास खान की बात करो, इसको इलियास शाह भी कहा जाता था, ये पॉपुलर रूलर था, कहीं ना कहीं बहुत सारे अचीवमेंट्स इसके नाम पे थे, इसके अंदर जो जनता थी ना वो कहीं ना कहीं इससे खुश थी। ओके, जब पंडुआ नाम की जो कैपिटल थी ना आपकी, ये बंगाल में दो तीन कैपिटल्स थी, इसमें एक थी पंडुआ, एक थी गौर करके। तो पंडुआ नाम की कैपिटल पे पहले बैठता था इलियास खान, इलियास खान वहां का राजा था। फिरोज तुगलक ने जब अटैक किया तो पंडुआ नाम की कैपिटल इलियास खान को छोड़नी पड़ गई। लेकिन जो पंडुआ के लोग थे ना, वो अपना राजा मानते थे इलियास खान को, वो ओवरऑल फिरोज तुगलक को अपना राजा मानते ही नहीं थे। और आप समझिए, आज की डेट में अगर आपको किसी इलाके पे कब्जा करना है तो वहां की जनता के दिलों पे कब्जा करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। अगर आज की डेट में चाइना मान लो किसी कंट्री के ऊपर अटैक करके उसका एक छोटा सा पार्ट कब्जा ले, तो वहां की जनता को नहीं कब्जा पाएगा, वहां की जनता हमेशा उसको रिजेक्ट करती रहेगी। उसी प्रकार से इंडिया भी किसी एक ऐसे इलाके में घुस जाए और वहां की ऊपर अत्याचार करने लगे, नहीं हो सकता। देखिए, मेन चीज होती है कि अगर आप राजा हो, आपकी प्रजा आपको राजा की तरह एक्सेप्ट करे, ये बहुत जरूरी होता है। और यहाँ पे जो पंडुआ नाम की जगह थी ना, वहां की सिटी के इनहेबिटेंट्स ने ही फिरोज तुगलक को अपना राजा मानने से मना कर दिया। फिरोज तुगलक ने काफी पैसा खर्चा, उसने सिटी इनहेबिटेंट्स को अपनी तरफ लेने की कोशिश की, नोबल्स को, क्लर्जी को, डिजर्विंग पीपल को बहुत सारा पैसा दिया, लेकिन तब भी लोग उसके फेवर में नहीं आए। क्योंकि इलियास खान ज्यादा कैपेबल रूलर माना जाता था जब वो पंडुआ का रूलर था when compare to Firoz Tughlaq. अच्छा, फिरोज तुगलक का ये जो प्यार था ना बंगाल से खत्म नहीं हुआ था, भले ही उसकी ट्रीटी हो गई थी इलियास खान से, लेकिन वो फिर से अटैक करेगा। जब इलियास खान मर जाएगा और उसका बेटा सिकंदर गद्दी पर बैठेगा, तो फिरोज तुगलक फिर इस उम्मीद में अटैक करेगा कि अब मैं कब्जा कर लूंगा। लेकिन जो उसका बेटा था सिकंदर, वो भी एक एबल रूलर था और उसने वही टैक्टिक्स अपनाई जो उसके बाप इलियास खान ने अपनाई थी। जब फिरोज तुगलक का अटैक आया, सिकंदर भी रिट्रीट हुआ और एकादला के फोर्ट में जाके छुप गया। फिरोज तुगलक फिर से एक बार फेल हो गया। ओके, वो फिर से एकादला फोर्ट पे कब्जा नहीं कर पाया, बंगाल में आगे नहीं बढ़ पाया और उसको वापस जाना पड़ गया। और इस पर्टिकुलर इवेंट के बाद आप देखोगे कि बंगाल 200 सालों के लिए ऑलमोस्ट खाली छूट गया। अब आगे आने वाले समय में बंगाल पे अगर कब्जा होगा किसी दिल्ली के सुल्तान का, तो वो होगा शेर शाह का, 1538 एडी में। ओके, शेर शाह वैसे हमारे कैप्टन विक्रम बत्रा भी हैं, ठीक है, तो वो अब मॉडर्न शेर शाह हैं, ये पहले के शेर शाह की बात कर रहा हूं मैं। तो 1538 में अब आपका बंगाल में शेर शाह कब्जा होगा, लेकिन अभी हम लोग चल रहे हैं लगभग 1338 एडी के लगभग, जब मोहम्मद तुगलक से आपका बंगाल अलग हो गया था। और मोहम्मद तुगलक से बंगाल अलग हुआ 1338 एडी, उसके बाद फिरोज तुगलक कोशिश करता रहेगा, बट फिरोज तुगलक कब्जा नहीं कर पाया। तो इफेक्टिवली Delhi Sultanate के राज के अंदर से ये जो बंगाल था वो 1338 में निकल गया, 1338 में निकल गया। और फिर दिल्ली का सुल्तान शेरशाह से कब कब्जा आएगा? 1538 एडी, मतलब 200 साल तक दिल्ली की सेंट्रल पावर बंगाल को कब्जा नहीं पाई। और इन 200 सालों में बंगाल में बहुत सारी डायनेस्टीज आएंगी, लेकिन ये डायनेस्टीज कुछ इस प्रकार की होंगी कि जो कॉमन लोगों की जिंदगी है उस पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, कॉमन लोगों की जिंदगी जो है वो ठीक ही रहेगी। अब यहाँ पे बंगाल, Assam और Orissa की इंटरनल पॉलिटिक्स शुरू होती है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप देखो तो जो सबसे ज्यादा आप कह सकते हो इलियास शाह की डायनेस्टी का फेमस सुल्तान था वो था, वो था घियासुद्दीन आजम शाह, जिसका रूल था 1389 एडी टू 1409 एडी। वो लव ऑफ जस्टिस के लिए माना जाता था। ऐसा बोला जाता था कि एक बार घियासुद्दीन आजम खान ने, आजम शाह ने एक विडो के बेटे को गलती से मार दिया। तो अब विडो के बेटे को मार दिया, मारा तो सुल्तान ने, तो उस विडो को कौन सजा दिलाएगा, मतलब कौन इंसाफ दिलाएगा उस विडो को? तो वो विडो एक काजी के पास गई। अब काजी एक धर्मगुरु होता है। काजी ने समन किया सुल्तान को अपने कोर्ट में। आप समझिए, काजी एक धर्मगुरु है और बहुत सारे धर्मगुरु होते थे उस समय पे। आप समझिए, Delhi Sultan के राजा, ये आपका बंगाल की डायनेस्टी का राजा था। अब बंगाल का राजा, राजा तो राजा होता है, राजा जिस हद तक चाहेगा उस हद तक ही धर्मगुरु की बात सुनेगा। और हिस्ट्री गवाह रही है कि जिन राजाओं ने धर्मगुरुओं की बात सुनी है वो ज्यादा एफिशिएंट रूल नहीं कर पाए हैं। यहाँ पे ये जो बंगाल का राजा था ना आजम शाह, ये भी धर्म गुरुओं की ज्यादा नहीं सुनता था, लेकिन बात यहाँ पे ये थी कि ये थी बात जस्टिस की, और ये जस्टिस को बहुत मानता था। तो इसको सच में अंदर से ग्लानि थी कि इसने एक विधवा के बेटे को मार दिया। तो जब काजी ने इसको समन किया तो वो काजी के सामने गया और काजी ने जब फाइन इंपोज किया तो उस फाइन को उसने माना। सोचिए, एक सुल्तान काजी के कोर्ट में जाके अपनी सजा को मानने को, देने को तैयार है। ट्रायल के एंड पे सुल्तान ने काजी से बोला कि अगर आप मुझे मारने का वो सुनाते, सजा सुनाते, अगर मुझे बीहेड करने की सजा सुनाते तो मैं उसको भी मानता। मस, मतलब इस हद तक ये जो आपका गियासुद्दीन आजम शाह था, ये जस्टिस को मानता था। जो इंसान इतना जस्टिस को मानता है वो डेफिनेटली अपने लोगों के लिए भी काम करेगा। ओके, तो इसकी जनता इससे खुश रहती थी। फिर आजम शाह के आप कह सकते हो कि उस समय के जो लर्नड मैन थे उनके साथ क्लोज रिलेशंस थे। एक पर्शियन पोएट था जिसका नाम था हाफिज ऑफ शिराज, उसको आजम शाह मानता था। आजम शाह ने फ्रेंडली रिलेशंस रख रखे थे चाइनीज के साथ। चाइनीज एम्परर ने आजम शाह के एनवॉय को कॉर्डली वेलकम किया। 1409 एडी में चाइनीज ने अपना खुद का एनवॉय भेजा और उसके साथ बहुत सारे गिफ्ट्स भेजे सुल्तान आजम शाह के लिए, आजम शाह की वाइफ के लिए, और बहुत सारे बुद्धिस्ट मॉन्क्स को भेजने की रिक्वेस्ट करी। अब चाइना बुद्धिस्ट मॉन्क्स क्यों भेजेगा? क्योंकि ये बुद्धिस्ट मॉन्क्स इंडिया में आएंगे, बौद्ध जो भी ग्रंथ है उनकी स्टडी करेंगे, बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार करेंगे। अब आजम शाह एक मुस्लिम सुल्तान, उसने इन बुद्धिस्ट मॉन्क्स को बुलाया, ओवरऑल बुद्धिज्म के टेक्स्ट के ऊपर काम करने दिया। ये इसके रिलीजियस टॉलरेंस को भी दिखाता है। ठीक है भाई, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आप समझ सकते हो आजम शाह तक बंगाल में पूरी तरीके से बुद्धिज्म खत्म नहीं हुआ था। बुद्धिज्म थोड़ा बहुत अवेलेबल था और मतलब प्रोलिफरेट नहीं कर रहा था, बहुत तेजी से सोसाइटी में फैल नहीं रहा था, but it was not completely over.
फिर जब चाइना के साथ कांटेक्ट बना आपका बंगाल का, तो बंगाल का फिर ओवरसीज ट्रेड भी शुरू हुआ। बंगाल का जो पोर्ट है चिट्टागोंग, जो कि आज की डेट में बांग्लादेश में आता है, ये एक फ्लोरिशिंग पोर्ट बन गया। चाइना से सामान इस पोर्ट पे आता था, चाइना से सामान इस पोर्ट पे जाता था। ओके, मतलब चाइना को एक्सपोर्ट भी हो रहा है, चाइना से इंपोर्ट भी हो रहा है। बहुत सारा तो ऐसा होता था कि चाइना से सामान आ रहा है आपका चिट्टागोंग पोर्ट पे, और चिट्टागोंग पोर्ट पे किसी और शिप पे रीलोड होकर री एक्सपोर्ट हो रहा है दुनिया के किसी और भाग में। तो आप एक कह सकते हो एंटरपॉट टाइप का भी बन गया था ओवरऑल चिट्टागोंग पोर्ट। फिर आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर रीजन में एक छोटा सा हिंदू रूल भी था जिसका नाम था राजा गणेश। राजा गणेश के बेटों ने अपने आप को एज अ मुस्लिम्स दिखाना सही समझा। फिर ये जो बंगाल के सुल्तान थे ये अपनी कैपिटल्स को बहुत सजाते थे, जैसे कि आपको पंडुआ और गौर, ये जो दोनों बंगाली कैपिटल्स थी, यहाँ पे बहुत सारी मैग्निफिशिएंट बिल्डिंग्स देखने को मिलती है। इनकी खुद की अपनी स्टाइल थी, अपना खुद का आप कह सकते हो, जैसे कि दिल्ली में जो स्टाइल थी उससे काफी अलग थी बंगाल की स्टाइल। यहाँ पे स्टोन और ब्रिक का काफी इस्तेमाल किया गया था। बंगाली लैंग्वेज को बहुत पैट्रोनाइज किया सुल्तानों ने, तो ऐसा नहीं था कि अरेबिक लैंग्वेज को पैट्रोनाइज कर रहा हूँ, बंगाली लैंग्वेज को इक्वली यहाँ पे पैट्रोनाइज किया गया। फिर एक सेलिब्रेटेड पोएट थे यहाँ के मालाधर बासु, जिसने कंपाइल की थी श्री कृष्णा विजया, इसको भी पैट्रोनाइज किया सुल्तान ने, इसको टाइटल दिया गया गुमुजाजा खान का। इसको सन को ऑनर किया गया with the title of Satya Raja Khan. Okay, तो बंगाली लैंग्वेज अच्छा खासा बंगाली सुल्तान के अंदर उठी है, ठीक है नहीं, जो बंगाल के सुल्तान थे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बंगाल का सुल्तान था अलाउद्दीन हुसैन, जिसका राज था 1493 एडी से 1519 एडी। इसके राज के समय पे सबसे ज्यादा ग्रोथ हुई है बंगाली लैंग्वेजेस की। Got it? तो अलाउद्दीन हुसैन के रूल को काफी इनलाइटेंड रूल कहा जाता है। अलाउद्दीन हुसैन के समय पे लॉ एंड ऑर्डर को रिस्टोर किया गया, लिबरल पॉलिसी को यहाँ पे अपनाया, बहुत सारे जो हिंदूज थे उसको बड़े-बड़े इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल ऑफिसेस दिए गए। अलाउद्दीन हुसैन का जो वजीर था वो एक टैलेंटेड हिंदू था, जो उसका चीफ फिजिशियन था, जो उसका चीफ बॉडीगार्ड था, जो मास्टर ऑफ द मिंट था, ये सब हिंदूज थे। तो आप कह सकते हो कि जो अलाउद्दीन हुसैन था और ऐसे बहुत सारे जो और बंगाली सुल्तान थे, ये किसी भी प्रकार का आप कह सकते हो कि रिलीजियसिज्म नहीं करते थे, मतलब इंपॉर्टेंट पोस्ट यहाँ पे काबिलियत के आधार पे दी जाती थी, ना कि धर्म के आधार पे। इसलिए बहुत सारे हिंदूज आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट पोस्ट पे बैठे हुए नजर आएंगे। ओके, फिर नेक्स्ट क्या है, two famous brothers who were celebrated as pious Vaishnavas, Rupa and Sanatan, held high post, one of them being the Sultan's private secretary. तो भैया वैष्णवाइट मतलब वैष्णवा धर्म को फॉलो करने वाले दो लोग, रूपा और सनातन, इनको भी काफी ऊंची पोस्ट दी गई बंगालों के सुल्तान के अंदर। एक तो बंगाल के सुल्तान का प्राइवेट सेक्रेटरी था, फिर ये जो बंगाल के सुल्तान थे एक बहुत फेमस वैष्णवाइट सेंट थे चैतन्य, उनके टाइम पीरियड पे बंगाल के सुल्तान ने इनको काफी माना, काफी रिस्पेक्ट दी। फिर आप देखोगे since the time of Muhammad bin Bakhtiyar Khalji, the Muslim rulers of Bengal had tried to bring the Brahmaputra Valley in modern Assam under their control, but had to suffer a series of disaster defeats in the region, which was little known to them.
The independent sultans of Bengal tried to follow the footsteps of their predecessors. देखिए, बंगाल की एक बड़ी हिस्ट्री रही है। एक लंबे समय तक बंगाल Delhi Sultanate के अंदर रहा और बड़े लंबे समय तक वहां के लोकल रूलर्स के अंदर रहा। जब मोहम्मद बिन बख्तियार खलजी आपका बंगाल का रूलर था, तब भी जो ब्रह्मपुत्र वैली थी Assam की, उसके ऊपर कब्जा करने की कोशिश की इन बंगाल के सुल्तानों ने, जिनकी कैपिटल थी आपकी पंडुआ और गौर। और बाद के जो बंगाल के सुल्तान थे जो कि काफी हद तक इंडिपेंडेंट थे, उन्होंने भी ये कोशिश की कि Assam के इलाके के ऊपर कब्जा करो। अब आप देखोगे कि उस समय पे जो बंगाल का प्रिंसिपैलिटी थी, जैसे मान लो ये रहा इंडिया, यहाँ है बंगाल, तो बंगाल की प्रिंसिपैलिटी के लिए दो तीन चैलेंजेस थे। एक तो Assam के ऊपर कब्जा करना चाहते थे, और उस समय का Assam मतलब आज के सारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट समझ लो, थोड़ा बहुत आपका म्यांमार का आसपास का इलाका भी समझ लो। तो दो अंपायर्स थे यहाँ पे, एक तो अंपायर था आपका कमाता अंपायर, जिसको आप कामरूप किंगडम भी बोलते हो, और एक था आपका अहोम किंगडम। अहोम किंगडम थोड़ा कंपेरेटिवली ईस्ट में था, ये जो कमाता कामरूप किंगडम था थोड़ा सा वेस्ट में था। ये जो अहोम किंगडम की जो डायनेस्टी थी, जो लोग थे वो मंगोलॉइड ट्राइब के थे, नॉर्दर्न बर्मा से उनका ओरिजिन था। अब ये जो अहोम डायनेस्टी थी, इस अहोम डायनेस्टी ने एक पावरफुल किंगडम बना रखा था थर्टीन सेंचुरी में, और धीरे धीरे जो अहोम डायनेस्टी के जो राजा थे ये हिंदुआइज हो गए। बेसिकली इन्होंने हिंदू धर्म को अपनाया यहाँ पे। तो आप कह सकते हो कि दिस अहोम किंगडम धीरे धीरे इसमें हिंदुआइजेशन की टेंडेंसी ज्यादा हो गई, एक हिंदू किंगडम की तरह ये यहाँ पे उभर के आया। अब दो किंगडम है, एक अहोम किंगडम है, एक कमाता किंगडम है। कमाता कामरूप किंगडम है, अहोम किंगडम आप कह सकते हो कि ये थोड़ा ईस्ट वाला, कंपेरेटिवली ईस्ट, और बीच में आप कह लो कि आ गया बंगाल, थोड़ा बीच में या साउथ में आप कह लो आ गया बंगाल। अब मुझे पता है कि मैं आपको कितना भी यहाँ पे बातों में बता लूं, आपको अहोम किंगडम और ओवरऑल कामरूप किंगडम कहाँ है ये पता नहीं चल पाएगा। तो ओवरऑल ये नक्शा देखो, इस नक्शे से चीजें आपको क्लियर हो जाएगी। ये जो ब्राउन ब्राउन कलर में आपको गौड़ दिख रहा है ना, ये वाला जो इलाका, आप कह सकते हो ये बंगाल था, हो सकता है इसके आसपास को थोड़ा बहुत इलाका बंगाल बोल लो। जो यहाँ पे ओवरऑल आपको पीला वाला इलाका दिख रहा है ना, ये बताया जा रहा है आपका कामरूप किंगडम। अब आप बोलोगे कि सर ये कामरूप है तो अहोम कहाँ है? तो अब ये समझने के लिए दोस्तों आपको ये समझना पड़ेगा कि कामरूप किंगडम हमेशा इतना बड़ा नहीं था, ठीक है ना। अगर बंगाल किंगडम यहाँ है तो आप कह सकते हो कि एक समय पे कामरूप किंगडम लगभग इतना फैला था और अहोम किंगडम लगभग इतना फैला था। फिर से दिखा देता हूं। तो ये अब देखिए, जब भी कोई मैप की फोटो आपके सामने आती है वो किसी एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड की होती है, और उस टाइम पीरियड पे हो सकता है एम्पायर्स का ओरिएंटेशन कुछ अलग हो। तो आप मान के चलो ये अगर आपका बंगाल है, this is your Bengal area, तो हो सकता है कि उस समय पे अहोम किंगडम हो सकता है इतने बड़े इलाके में, हालांकि अहोम किंगडम छोटा बड़ा होता रहता है।
एक समय ऐसा भी आया कि बंगाल इतना बड़ा हो गया, अहोम किंगडम छोटा सा रह गया। तो ये अगर अहोम किंगडम है और इस तरफ आप कह लो कि आपका कामरूप किंगडम था, गॉट इट। तो बंगाल के थोड़ा सा नॉर्थ और आप कह लीजिए नॉर्थ वेस्ट में आपको कामरूप दिख जाएगा और नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में आपको अहोम किंगडम दिख जाएगा, ठीक है यार। आज का प्रेजेंट डे जो Assam है ना, उसको आप अहोम किंगडम समझो, अगर आपको समझने में ज्यादा परेशानी हो रही है तो। तो अब ये जो कमाता कामरूप वाला था और जो अहोम किंगडम था, इन दोनों के ऊपर ओवरऑल बंगाल के राजा जीतना चाहते थे। तो इलियास शाह ने शुरुआत की। इलियास शाह ने सबसे पहले तो कमाता के ऊपर अटैक किया और गुवाहाटी तक अंदर घुस गया, लेकिन वो इस इलाके को पूरी तरीके से कब्जा करके नहीं रख पाया। और यहाँ पे जो कारातोया नाम की एक रिवर थी, इसको एक्सेप्ट कर लिया गया at the north east boundary of Bengal. Next बात करिए तो plundering raids into Kamata by some of his successors of Ilyas Shah did not change the situation. Kamata को, कामरूप अंपायर को पूरी तरीके से कब्जा करने की कोशिश की इलियास शाह ने, और इलियास शाह के सक्सेसर्स ने वो भी यहाँ पे कब्जा नहीं कर पाए। और धीरे धीरे जो कमाता और कामरूप रूलर्स थे ये भी रिटेलिएट करते थे, तो बहुत बार इन्होंने रिटेलिएट किया और बंगाल के किंगडम से थोड़ी बहुत अपनी टेरिटरीज वापस ले ली। तो ऐसा नहीं था कि एक बार इलियास शाह घुसा और उसने कारातोया रिवर को अपनी बाउंड्री बना दिया। कारातोया रिवर के ईस्ट में जो जगहें थी जो कि बंगाल के कब्जे में थी, उनको भी वापस कब्जा आया था कमाता और कामरूप रूलर्स ने। सिमिलरली ये जो कमाता और कामरूप रूलर्स थे ना, ये लगातार अहोम से भी लड़ रहे थे। तो इधर रहे अहोम्स, इधर रहे कामरूप, नीचे रहा बंगाल। तो बंगाल और कामरूप में तो लड़ाई होती ही थी, यहाँ पे कामरूप और अहोम में भी लड़ाई होती थी, और आगे आप देखोगे अहोम और बंगाल में भी लड़ाई होगी। तो हुआ ये कि ये जो आपके कमाता वाले थे ना, कामरूप वाले, ये भाई बंगाल से भी लड़ रहे थे, अहोम से भी लड़ रहे थे। अब एक समय ऐसा आया जब बंगाल और अहोम मिल गए, ठीक है ना। बंगाल का रूलर अलाउद्दीन हसैन शाह, इसने अलायंस बनाया अहोम्स के साथ और कब्जा मतलब अटैक कर दिया कमतापुर पे, कामरूप पे। और ये जो मॉडर्न कूच बिहार नाम का शहर है, इसको पूरा का पूरा बर्बाद कर लिया। और पूरा का पूरा ये जो किंगडम था आपका, किसका, कामरूप किंगडम, जिसको आप कमाता किंगडम भी बोलते हो, ये बंगाल में मिला लिया गया। और बंगाल ने एक पर्टिकुलर अपने बेटे को इस इलाके का गवर्नर अपॉइंट कर दिया। तो पहले जो कमाता कामरूप किंगडम था, जो कि एक अलग किंगडम था, वो पूरी तरीके से किसके कब्जे में आ चुका था, वो भाई बंगाल के कब्जे में पूरी तरीके से आ चुका था। फिर इस इलाके में एक अफगान कॉलोनी भी बनाई गई। अब भाई, अब जब कामरूप कमाता किंगडम पूरा बंगाल की तरफ आ गया, तो अब बंगाल किसकी तरफ देखेगा, नेचुरली अहोम किंगडम की तरफ देखेगा। तो अब अहोम किंगडम पे अटैक होना था। अहोम किंगडम इस बात को जानता था, तो अहोम किंगडम पे आप कह सकते हो नुसरत शाह ने अटैक किया, ऐसा कहा जाता है। नुसरत शाह अलाउद्दीन हसन का बेटा था, लेकिन ये अटैक अनसक्सेसफुल हुआ, रिपल्स कर दिया गया। बंगाल की आर्मी को काफी नुकसान हुआ, अहोम किंगडम को भी काफी नुकसान हुआ। उस समय पे जो ईस्टर्न ब्रह्मपुत्र वैली थी वॉज अंडर सुहुन गुंगमुंग। सुहुन गुंगमुंग एक अहोम रूलर ही था। तो ये जो ईस्टर्न ब्रह्मपुत्र वैली थी प्रेजेंट डे जो Assam को पूरा का पूरा इलाका, ये आप कह सकते हो Assam और अरुणाचल प्रदेश मान लो पूरा, अरुणाचल और नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड का भी एक बहुत बड़ा इलाका मान लो उस समय पे अहोम किंगडम के अंदर आता था। और अहोम किंगडम का राजा कौन था, सुहुंग गुंगमुंग। अब ये जो सुहुंग मुंग था, इसने अपना नाम बदल लिया स्वर्ग नारायण में।
अब खास बात यह थी कि अब ये जो अहोम रूलर्स थे ये ज्यादातर आपको हिंदू नजर आएंगे। बहुत ज्यादा हिंदू हिंदुआनाइजेशन हुआ था इन रूलर्स में, बहुत सारे हिंदू रूलर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो स्वर्ग नारायण था, जिसका पहले नाम था सुहुंगमुंग, इसने मुस्लिम अटैक को यहां पर रिपल्स किया। इसने अपने किंगडम को चारों डायरेक्शन में फैलाया। और वैष्णवाइट रिफॉर्मर शंकर देव, ये भी इसी टाइम पीरियड के थे। इस पर्टिकुलर इलाके में, जिस इलाके में अहोम डायनेस्टी का राज था, जहां पे स्वर्ग नारायण राज कर रहा था, वहां पे बहुत तेजी से वैष्णविज्म की प्रथा का प्रचार प्रसार हुआ। क्यों? क्योंकि जो अहोम रूलर्स थे वो अपने आप को हिंदू मानते थे और वैष्णविज्म के प्रचार प्रसार में इन रूलर्स ने काफी मदद की। अच्छा, ये जो सुल्तान थे आपके बंगाल के, ये भी लगे हुए थे। इन्होंने चिट्टागोंग को अपने अंदर आने की कोशिश की and part of Arakan under their control. अब आप बोलोगे कि क्या बंगाल के सुल्तानों के पास चित्तागोंग नहीं था? देखिए, बंगाल के सुल्तान के चारों तरफ बहुत सारे छोटे-छोटे प्लेयर्स थे, ऐसा नहीं कि एक ही प्लेयर था। तो साइमल्टेनियसली यहाँ पे बंगाल का सुल्तान बहुत सारी छोटी-छोटी प्रिंसिपैलिटीज के साथ लड़ाई कर रहा था। यहाँ पे हम दो मेन प्रिंसिपैलिटीज की बात कर रहे हैं, कामरूप कमाता जिसको बोलते हो और अहोम बोलते हो। तो एक समय पे चिट्टागोंग हो सकता है बंगाल के सुल्तान के हाथ से बाहर भी निकल गया, तो चित्तागोंग वापस लिया। फिर अराकान के का जो किंग था अराकान, अब थोड़ा म्यांमार के अंदर घुस जाओ तो अराकान के किंग के पास था ये चित्तागोंग, इससे चित्तागोंग जीता गया। ओके, टिप्पाराहा को भी यहाँ पे जीता। तो ये जो साइमल्टेनियस प्लेयर्स थे, अराकान का राजा, कमता, ये कामरूप का राजा, आपका अहोम का राजा, बंगाल का राजा, ये लगातार एक दूसरे के साथ लड़ते रहते। तो चित्तागोंग का पोर्ट तो वैसे भी एक बड़ा प्राइस पोजीशन था, अराकान का राजा भी चाहता था, बंगाल का राजा भी चाहता था। तो कुछ समय के लिए चित्तागोंग पोर्ट अराकान के राजा के पास चला गया था, बंगाल वालों ने लड़के इसको वापस लिया। फिर बंगाल के रूलर्स को एक और प्लेयर से लड़ना था और वो प्लेयर था आपका उड़ीसा। उड़ीसा को भी यहां पे लड़ना था। अब सल्तनत रूल जब खत्म हुआ, ओके, पहले क्या था, जब सल्तनत का रूल था आपका बंगाल के ऊपर, the Ganga rulers of Odisha had aided Radha, South Bengal and even made an attempt at the conquest of Lakhnauti. देखिए, these attacks had been repulsed by the rulers of Odisha were powerful enough not to allow the governor of Bengal to penetrate into Odisha. एक समय था जब बंगाल आपका Delhi Sultanate के अंदर था। जब Delhi Sultanate के अंदर था बंगाल, तो उस समय पे भी इसके ऊपर अटैक होते थे। जैसे कि Orissa के रूलर ने उस समय पे बंगाल के ऊपर अटैक किया, लेकिन बंगाल को जीत नहीं पाए। ओके, जो गवर्नर था आपका, Delhi Sultanate का गवर्नर था बंगाल में, उसने पीछे ढकेल दिया Orissa के रूलर्स को। ठीक है, ये गंगा रूलर्स थे आपके Orissa के। लेकिन यहाँ पे Delhi Sultanate के गवर्नर ने कोशिश की कि Orissa के इलाके को कब्जा लिया जाए, तो थोड़ा Delhi Sultanate से हमको तारीफ मिलेगी, लेकिन Orissa को कब्जा भी नहीं पाए। तो कुल मिला के दोनों एक दूसरे को पुश बैक कर रहे थे।
अभी जो गंगा डायनेस्टी के रूलर थे ना, इन्होंने बनाया था फ़ेमस पुरी टेंपल और जो सन टेंपल है ना कोणार्क में, इसको भी आप कह सकते हो गंगा डायनेस्टी ने बढ़ाया है उड़ीसा की। तो उड़ीसा की जो गंगा डायनेस्टी है, जब Delhi Sultanate के समय बंगाल Delhi Sultanate के अंदर था, उस समय पे इस गंगा डायनेस्टी के रूलर्स ने बंगाल के ऊपर कब्जा करने की कोशिश की थी, कब्जा नहीं कर पाए थे। कल्चरली इन्होंने बहुत से टेंपल बनाए, पुरी टेंपल, जगन्नाथपुरी आपने नाम सुना ही होगा, और वो सन टेंपल कोणार्क, ये दोनों गंगा डायनेस्टी के जो उड़ीसा के रूलर्स है उन्होंने बनाया था। 1338 में क्या हुआ कि इंडिपेंडेंट रूलर जो बंगाल था इलियास शाह, जो काफी फ़ेमस था, इसने उड़ीसा के ऊपर अटैक किया, जाजनगर के ऊपर अटैक किया और ओवरऑल यहाँ पे इसने उड़ीसा के रूलर्स को हरा दिया। ये चिल्का लेक तक पहुँच गया और काफी लूटपाट मचाई इसने, बहुत सारे एलिफेंट्स और पैसा लेके वापस आया। ओके, कुछ दिन बाद आप देखोगे कि जब फिरोज तुगलक इलियास शाह से लड़ रहा था, तो इलियास शाह के हारने के बाद फिरोज तुगलक ने क्या किया, उड़ीसा पे अटैक कर दिया। ओके, और उड़ीसा की कैपिटल सिटी को कब्जा लिया, बहुत सारे लोगों को इसने मार दिया और जगन्नाथ टेंपल ऑफ़ पुरी को इसने बेकार कर दिया। फिरोज तुगलक के काम थे। मैं आपको बता दूँ कि फिरोज तुगलक का बाप एक हिंदू था, हिंदू था, बाप हिंदू था या माँ हिंदू थी, अपने आप को पूरा मुस्लिम दिखाने के चलते वो एक्सेसिवली कंजर्वेटिव तरीके से राज करता था फिरोज तुगलक। तो पहले तो इलियास शाह ने उड़ीसा में थोड़ा बवाल मचाया, वहाँ पे रेड करी और बाद में फिरोज तुगलक ने उड़ीसा पे अटैक कर दिया और उड़ीसा में काफी तबाही मचाई। और उसके चलते आप देखोगे कि गंगा डायनेस्टी की प्रेस्टीज और गंगा डायनेस्टी द्वारा बनाए गए बहुत सारे जो कल्चरल मॉन्यूमेंट्स थे वो यहाँ पे तबाह हो गए थे। ओके, तो ये दो रोड्स का काफी इंपैक्ट पड़ा है किसके ऊपर, आपका उड़ीसा के ऊपर और गंगा डायनेस्टी के ऊपर। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो गंगा डायनेस्टी के बाद एक और इंपॉर्टेंट डायनेस्टी आई उड़ीसा में, जिसका नाम था गजपति डायनेस्टी। अब ये जो गजपति रूल था, that is also a brilliant phase in Odisha history. इसके जो रूलर्स थे वो ग्रेट बिल्डर्स थे, वॉरियर्स थे। गजपति रूलर्स ने अपने रूल को एक्सटेंड किया in the south towards Karnataka. अच्छा, एक खास बात थी, उड़ीसा ने पहले क्या कोशिश की कि हम नॉर्थ की तरफ जाएँ, तो ये बंगाल के साथ कंफ्लिक्ट में आए। बाद में जब इनको लगा कि नॉर्थ में हम नहीं जीत पा रहे हैं, तब ये साउथ की तरफ जाएँगे। आप याद रखिएगा, उड़ीसा के ऊपर फिरोज तुगलक ने भी अटैक किया है, उड़ीसा के ऊपर बंगाल के सुल्तान इलियास शाह ने भी अटैक किया है, और दोनों ही केसेस में उड़ीसा को मुँह की खानी पड़ी है। उड़ीसा में काफी तबाही, काफी तबाही मची है और गंगा डायनेस्टी की डाउनफॉल की भी यही वजह है। कौन? इलियास शाह और आपका फिरोज तुगलक। तो जब नॉर्थ में इन उड़ीसा के रूलर्स को लगा कि भाई बंगाल को नहीं हरा पा रहे हैं, तो अब इनको लगा कि एक काम करो यार, नॉर्थ छोड़ो, साउथ पे अटैक मारते हैं। क्योंकि अब यहाँ पे उड़ीसा के रूलर्स को लगने लगा था, गजपति रूलर्स को, कि भाई देखो बंगाल को तो हरा पाना मुश्किल है, साउथ में घुसते हैं। लेकिन साउथ में कौन बैठा था? साउथ में बैठे थे विजयनगर रूलर्स और बहमानी रूलर्स। अब ये विजयनगर रूलर और बहमानी रूलर भी अपने आप में बहुत ताकतवर थे, इनके बारे में मैं ऑलरेडी पहले बात कर चुका हूं। तो जब उड़ीसा को लगा कि नॉर्थ में बंगाल में कुछ नहीं लग सकते तो साउथ में करते हैं। साउथ में इनिशियली उड़ीसा के गजपति रूलर्स को विक्ट्री भी मिली, लेकिन बाद में विजयनगर अंपायर और बहमानी अंपायर्स ने इनको पीछे ढकेला, क्योंकि विजयनगर और बहमानी दोनों ही अंपायर बहुत ताकतवर थे।
गॉट इट तो बंगाल का Orissa के साथ फ्रंटियर क्या था? रिवर सरस्वती। तो अगर रिवर सरस्वती फ्रंटियर, इसका मतलब यह है कि मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट जो आज की डेट में वेस्ट बंगाल में आती है, इसका बहुत बड़ा हिस्सा Orissa के पास था, और हुगली डिस्ट्रिक्ट जो आज की डेट में बंगाल में आती है, इसका भी बहुत बड़ा हिस्सा उस समय पे Orissa के अंदर था। ओके, Orissa अपने रूल को भगीरथी तक ले जाने की कोशिश कर रहा था, मतलब बंगाल जो आज का प्रेजेंट डे बांग्लादेश है वहां तक ले जाने की कोशिश कर रहा था, बट ले नहीं जा पाया, क्योंकि जो सुल्तान थे बंगाल के, ओवरऑल उन्होंने काफी हद तक रिटेलिएट किया था। अलाउद्दीन हुसैन शाह ने भी Orissa के ऊपर अटैक किया था, काफी हद तक Orissa को हरा भी दिया था, पुरी और कटक तक पहुंच गया था, काफी तबाही मच गई थी, बहुत सारे लोगों को यहाँ पे मार दिया गया था। ओके, और जो बाउंड्री थी ना बंगाल की Orissa की, वहां पे तो इंटरमिटेंट फाइटिंग चलती ही रहती थी, अक्सर कर यहाँ पे फाइटिंग चलती रहती थी। लेकिन समझिए, अगर Orissa के रूलर्स बंगाल के रूलर्स को नहीं उखाड़ पाए, तो भले ही बंगाल के रूलर्स ने Orissa पर अटैक किया, भले ही बंगाल के रूलर्स Orissa के अंदर तक घुसते ही चले आए, लेकिन वो Orissa के रूलर्स को परमानेंटली डिसलॉज नहीं कर पाए। ऐसा नहीं हो पाया कि बंगाल के रूलर्स Orissa के अंदर आ गए हो और Orissa की टेरिटरी को अपने आप में मिला दिया हो, ये नहीं हो पाया। सरस्वती नदी जो बाउंड्री बनाई गई थी ना Orissa और बंगाल के बीच में, वो बाउंड्री बनी रही। सरस्वती नदी के आगे ज्यादा नहीं बढ़ पाए बंगाल के रूलर, आते थे, हराते थे, सामान वगैरह लूटते थे और वापस चले जाते थे। क्योंकि किसी एक जगह को जीतना और वहां पे उस जगह को जीत के उसके एडमिनिस्ट्रेशन को अपने आप के कंट्रोल में लेना, ये दोनों अपने आप में एक बहुत अलग बात थी। और ओवरऑल अगर कंट्रोल में नहीं ले पाए तो इसका मतलब ये था कि ओडिशन रूलर्स भी यहाँ पे कम ताकतवर नहीं थे। भले ही ओडिशन रूलर्स यहाँ पे थोड़ा बहुत बंगाल से हारे, थोड़ा बहुत आप कह सकते हो विजयनगर बहमानी से हारे, but they were nowhere weak. क्योंकि हमने पिछली वीडियो में भी देखा है, जब मैं आपको विजयनगर समझा रहा था कि बहुत बार ऐसा हुआ कि ये ओडिशन रूलर्स बंगाल और कर्नाटका तक के इलाके में पहुंच गए। वो बंगाल और कर्नाटका का इलाका जो कि एक समय में विजयनगर अंपायर के कंट्रोल में आता था, उस इलाके के अंदर तक घुस के रेड्स करी हैं इन ओडिशन रूलर्स ने। तो इसका मतलब क्या है कि Orissa के रूलर्स भी अच्छे खासे स्ट्रांग थे, वो कमजोर नहीं थे। ठीक है, अगर वो जीत नहीं पाए बंगाल से, विजयनगर से और आपका बहमानी से पूरी तरीके से, तो पूरी तरीके से हारे भी नहीं। मिडिल सीन यहाँ पे रहा। तो ये था ये लेक्चर दोस्तों। I hope आपको काफी कुछ सीखने को मिला हो। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करिए, हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करिए। आपके ज्वाइन बटन दबाने से काफी मदद मिलती है। तो please click the join button if possible. Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, और telegram group ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा।